Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे साधारण ब्याज के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की। दोस्तों वही क्वेश्चन लेकर आया हूं जो सेट पैटर्न के क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, यदि साधारण ब्याज तीन साल के लिए मूलधन का छः बट्टे सात गुना है तो प्रतिवर्ष ब्याज की दर ज्ञात करें। इस तरह के प्रश्न दोस्तों एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको पता है। और ऐसा सॉल्यूशन बताऊंगा कि दो सेकंड से ज़्यादा का वक्त नहीं लगेगा इन प्रश्नों को करने में। ब्याज कितना दे रखा है मूलधन का? छः बट्टे दोस्तों सात दे रखा है। क्लियर है, कितना दे रखा है? छः बट्टे सात दे रखा है। कितने साल की बात कर रहा है दोस्तों? वो तीन साल की बात कर रहा है। तो आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे एक बट्टे तीन से। चार साल की बात करेगा एक बट्टे चार, पांच साल की बात करेगा एक बट्टे पांच। क्लियर दोस्तों? तीन से कटाएंगे छह को दो बार में कटेगा तो कितना हो जाएगा दो बट्टे सात। कितना हो जाएगा दोस्तों? दो बट्टे सात हो जाएगा। आपसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है? ब्याज की दर ज्ञात कर रहे हैं, दर पूछ रहा है, रेट पूछ रहा है। तो दोस्तों प्रतिशत में पूछ रहा है दर, तो क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे यहां पर। क्लियर है? दो का सौ से मल्टीप्लाई कर दो, कितना हो जाएगा दोस्तों? ये हो जाएगा आपका दो सौ बट्टा कितना, सात। अब सात से भाग दे दीजिए इसमें दो सौ में, सात दूने का चौदह कटेगा दोस्तों, छह बचेगा सात, सात अट्ठे छप्पन, छप्पन तक कटेगा, कितना बचेगा चार, नहीं जाएगा तो पॉइंट लग जाएगा। क्लियर है? अब यहां पर मैच कर लीजिए, अट्ठाईस कितने ऑप्शन में है, अट्ठाईस अट्ठाईस अट्ठाईस, एक ही ऑप्शन में अट्ठाईस है। यही हो गया आपके क्वेश्चन का सही आंसर। आगे सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है, चाहे तो कर सकते हैं। कितना बचा था चार, चार में एक जीरो जुड़ेगा चालीस हो जाएगा। तो सात से करेंगे चालीस को डिवाइड, सात पंजे पैंतीस तक जाएगा, पाँच बचेगा पचास हो जाएगा, सत्तू सत्तू उनचास तक कटेगा। क्लियर दोस्तों? अट्ठाईस पॉइंट फाइव सेवन परसेंट आ जाएगा। तो पहले से ही यहाँ पर हमने बी आंसर कर दिया गया है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको बहुत अच्छा लगा होगा और इसका सॉल्यूशन आपको और भी अच्छा लगा होगा। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, कोई राशि साधारण ब्याज की दर से दो साल में सात सौ बीस रुपये और पाँच साल में एक हज़ार बीस रुपये हो जाती है तो मूलधन है, मूलधन पूछ रहा है दोस्तों क्या होगा। क्लियर है? कोई भी राशि हमारी दो साल में कितनी होगी दोस्तों? दो साल में होगी हमारी सात सौ बीस। क्लियर है? कोई राशि थी लेकिन दो साल में ब्याज समेत कितनी होगी सात सौ बीस। इस सात सौ बीस में क्या है, दो साल का ब्याज हमारा शामिल है। ठीक है, और वो पांच साल में कितनी होगी वो राशि एक हजार बीस। कितने साल में होगी दोस्तों? पांच साल में राशि होगी हमारी एक हजार बीस। क्लियर है? तो यहां से दो से लेकर हम पांच पर आए। क्लियर है? कितने साल बढ़ गई हमारे पास? तीन साल बढ़ गई। और तीन साल में दोस्तों हमारा ब्याज कितना बढ़ गया उस पर यह देख लेते हैं, तीन साल का ब्याज कितना है। तो इसमें से हम इसको घटा देंगे, पता चल जाएगा कितना बढ़ा है। ठीक है, एक हज़ार बीस में से इसको घटा देते हैं, जीरो में से जीरो जाएगा जीरो, दो में से दो जाएगा तब भी जीरो आएगा आपका, दस में से तीन जाएगा, सात जाएगा, तीन आ जाएगा। तो हमारा तीन वर्ष का ब्याज कितना है दोस्तों, तीन सौ है। जब तीन वर्ष बढ़े हैं और ब्याज बढ़ा है तीन सौ वर्ष, तो एक वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा दोस्तों, सौ हो जाएगा। क्लियर है? जब तीन वर्ष का ब्याज तीन सौ है तो एक वर्ष का दोस्तों सौ हो जाएगा, एक वर्ष का सौ हो जाएगा तो दो वर्ष का कितना हो जाएगा दोस्तों, दो सौ हो जाएगा। और यहाँ पर दो वर्ष में हमारा कितना हो गया है, सात सौ बीस, ठीक है, दो वर्ष में। तो दो वर्ष में ब्याज शामिल है इसमें हमारा, और दो वर्ष का ब्याज कितना लगा होगा इस पर, दो सौ रुपये। क्लियर है? तो हमें सात सौ बीस में से क्या करेंगे, ब्याज को माइनस कर देंगे। ब्याज कितना बड़ा है हमारा, दो सौ रुपये बड़ा है, तो इस सात सौ बीस में से ब्याज को माइनस करेंगे, हमारे पास मूलधन क्या था पता चल जाएगा। ठीक है दोस्तों, सात सौ बीस में से दो सौ गया, क्या आएगा, पाँच सौ बीस आएगा। पाँच सौ बीस था दोस्तों हमारा प्रिंसिपल, किस ऑप्शन में है, पहले ही ऑप्शन में। तो उम्मीद करता हूं अब ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, वह राशि क्या होगी जिस पर पांच वर्षों में छह प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से साठ रुपये साधारण ब्याज मिलेगा। देखिए दोस्तों, जब साधारण ब्याज का क्वेश्चन है तो साधारण ब्याज का एक फॉर्मूला होता है, एस आई बराबर पी आर टी पूरे का बटा सौ। ये दोस्तों Simple Interest का एक फॉर्मूला होता है साधारण ब्याज का। इस फॉर्मूले से क्या करेंगे, इस प्रश्न को हम सॉल्व कर लेंगे। Simple Interest आपको साठ रुपए दिया गया तो आप यहां पर साठ रख दीजिए बराबर। प्रिंसिपल पूछ रहा है वह राशि क्या होगी, प्रिंसिपल पूछ रहा है, प्रिंसिपल को ऐसे ही रहने दो। रेट आपको दिया गया है छह परसेंट का, छह रख दीजिए कोने। टाइम दे रखा है पांच वर्ष का तो पांच रख दीजिए, बटे में कितना आ जाएगा दोस्तों, सौ आ जाएगा। क्लियर, इतनी बात आपको यहां पर क्लियर है। पांच से दोस्तों अगर मैं सौ को काटूंगा तो बीस बार में कटेगा, ठीक है। अगर मैं छह से इस साठ को काटूंगा तो दस बार में कटेगा, और बीस का हो जाएगा दोस्तों दस से मल्टीप्लाई तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका दो सौ हो जाएगा इधर, और इधर क्या बचेगा पी, ठीक है। इधर का ऐसा मल्टीप्लाई हो गया तो दो सौ बराबर पी। तो प्रिंसिपल पूछा गया था, प्रिंसिपल दोस्तों कितना होगा, प्रिंसिपल होगा दो सौ रुपये। पहला क्वेश्चन हो गया आपके क्वेश्चन का सही आंसर। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, तीन हजार रुपये की राशि पर बारह परसेंट वार्षिक के साधारण ब्याज पर एक हजार अस्सी का ब्याज कितने सालों में मिलेगा। समय पूछ रहा है दोस्तों इस क्वेश्चन में, लेकिन फॉर्मूला आपको पता है, Simple Interest बराबर क्या होता है, पी आर टी बटे में क्या हंड्रेड। ये आपको फॉर्मूला पता है। Simple Interest आपको दे दिया गया है एक हजार अस्सी, क्लियर है। ब्याज आपको एक हजार अस्सी दे रखा है, प्रिंसिपल दे रखा है तीन हजार, तीन हजार दोस्तों प्रिंसिपल है, ठीक है। रेट भी दे रखा है बारह परसेंट का, बारह रख दीजिए। टाइम पूछ रहा है कितने सालों में, कितने वर्ष में, बटे में कितना आ जाएगा सौ। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। दो जीरो से दोस्तों यहाँ पर आपके दो जीरो कट गए, और एक जीरो से आपका ये एक जीरो कट गया, बारह से कटाएंगे एक सौ आठ को, बारह निम्मा एक सौ आठ होता है, नौ बार कट गया। और तीन से कटाएंगे इस नौ को तो तीन बार में कट जाएगा। तो इधर क्या बचा दोस्तों तीन, और इधर क्या बचा टी। टाइम कितना हो गया दोस्तों तीन साल का। तो एक हज़ार अस्सी का ब्याज कितने सालों में मिलेगा, तीन साल में मिलेगा। बी ऑप्शन हो गया आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। उम्मीद करता हूं किसी को कोई भी डाउट नहीं होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, कितने वर्षों में दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर कोई धनराशि दोगुनी होगी? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों और एग्जाम में भी पूछा जाता है। ग्रुप डी का एग्जाम हो, NTPC का एग्जाम हो, SSC का एग्जाम हो, सी टेट का एग्जाम हो, ये क्वेश्चन दोस्तों पूछा जाता है। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है, क्या इसमें फॉर्मूला लग जाएगा आपका Simple Interest का? फॉर्मूला तो नहीं लगेगा क्योंकि प्रिंसिपल भी नहीं दे रखा है, ब्याज भी नहीं दे रखा है, सिर्फ आपको रेट दिया गया है। क्लियर है? क्या कह रहा है क्वेश्चन को समझिए। कितने वर्षों में दस परसेंट वार्षिक साधारण ब्याज पर कोई धनराशि दोगुनी होगी? कोई धनराशि नहीं दी गई आपको, धनराशि भी जब धनराशि नहीं दी गई आप उसे सौ मान लेंगे धनराशि को। क्लियर है? धनराशि को क्या मान लेंगे, सौ मान लेंगे। और वो धनराशि कितने वर्षों में दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से कितनी हो जाएगी, दोगुनी। मतलब प्रिंसिपल आपने कितना मान लिया सौ, और ये कितना हो जाएगा दोस्तों, दो गुना हो जाएगा, मतलब दो सौ हो जाएगा। क्लियर है? कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा। क्लियर है? अब प्रिंसिपल हमारा सौ था और ये बढ़ के कितना हो गया दो सौ। कितना बढ़ गया दोस्तों हमारा, ये ये हमारा बढ़ गया सौ बढ़ गया। क्लियर है? कितना बढ़ गया, सौ बढ़ गया। रेट कितना दे रखा है दस परसेंट का, तो रेट से कर दो डिवाइड, जीरो से जीरो कटा, आपका आंसर आ गया दोस्तों दस वर्ष। क्लियर है? तो कितने वर्षों में, दस वर्ष में दस परसेंट की ब्याज से क्या होगा, अब राशि दोगुनी हो जाएगी दस वर्ष में। क्लियर है? सी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, किस साधारण ब्याज की दर से कोई मूलधन बीस वर्ष में तिगुना हो जाएगा? ये क्वेश्चन भी बिल्कुल पहले की तरह है, लेकिन इसमें क्या पूछा गया दोस्तों, दर पूछी गई है। ठीक है, समय दे दिया गया है, दर पूछी गई है। कितना हो जाएगा तिगुना, तो वही करेंगे। प्रिंसिपल आप कितना मान लेंगे, सौ मान लीजिए। कितना हो जाएगा दोस्तों तिगुना, मतलब तीन सौ हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा। कितना बढ़ जाएगा दोस्तों, दो सौ बढ़ जाएगा, दो सौ बढ़ जाएगा। वर्ष से कर दो डिवाइड, कितना आ जाएगा दोस्तों, दस परसेंट आ जाएगा। आ गया दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर पहला ऑप्शन। उम्मीद करता हूं अब इस क्वेश्चन में किसी को कोई डाउट नहीं होगा। प्रिंसिपल नहीं दिया गया, सौ मान लीजिए। दुगने की बात करें दो गुना कर दो, तिगुने की बात करें तीन गुना कर दो, कितना बढ़ गया उतना लिख लीजिए। वर्ष दिया गया, वर्ष से डिवाइड करेंगे, रेट निकल के आ गया। अगर रेट दिया जाए तो रेट से डिवाइड करेंगे, वर्ष निकल के आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, यदि आठ वर्ष में अवधि में, क्लियर है, आठ वर्ष की अवधि में अर्जित ब्याज मूलधन के बराबर है, जो दोस्तों ब्याज है वो मूलधन के बराबर है, तो लागू की गई साधारण ब्याज की दर क्या होगी? क्लियर है दोस्तों, ये पूछ रहा है आपसे। तो आपसे एक चीज कह दी गई है, जो ब्याज है वो मूलधन के बराबर है, ठीक है, तो प्रिंसिपल नहीं दिया गया, आप उसे क्या मान लेंगे, सौ मान लेंगे, ठीक है, प्रिंसिपल को सौ मान लिया, और जो ब्याज है वो मूलधन के बराबर है, अगर मूलधन सौ है तो ब्याज भी कितना होगा, सौ होगा, ऐसा ही कितना होगा, सौ होगा, ये कह रहा है क्वेश्चन में। क्लियर दोस्तों, क्लियर, इतना ही बात कर रहा और कुछ भी बात नहीं कर रहा। प्रिंसिपल सौ था, ब्याज दोस्तों उस पर मिल गया सौ, क्लियर है, प्रिंसिपल सौ था, उस पर ब्याज मिल गया सौ, तो टोटल राशि तो आपकी दो सौ हो जाएगी। इस दो सौ में क्या होगा, सौ रुपये तो आपका प्रिंसिपल है और सौ रुपये दोस्तों आपकी ब्याज है, तो कितना बढ़ गया है दोस्तों, सौ ही तो बढ़ गया है। कितना बढ़ गया दोस्तों, सौ बढ़ गया है, ठीक है। सौ में क्या करेंगे, समय से डिवाइड कर देंगे, रेट निकल के आता है, रेट से डिवाइड करेंगे समय निकल के आता है, ये मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया था। समय से कर दो डिवाइड, आठ से करेंगे डिवाइड कितनी बारी जाएगा, ये जाएगा आठ एकम आठ, दो बचेगा बीस, आठ दूने का सोलह, चार बचेगा, नहीं जाएगा पॉइंट, कितना हो जाएगा चालीस, आठ पंजे चालीस, तो बारह पॉइंट पाँच परसेंट का क्या होगा दोस्तों, रेट होगा। क्या पूछा गया था आपसे क्वेश्चन में, दर पूछी गई थी कि दर क्या है, बारह पॉइंट पाँच परसेंट की दोस्तों दर होगी। क्लियर है, डी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं इस क्वेश्चन में जितने भी डाउट हो या कुछ भी परेशानी हो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। अगर वीडियो अच्छा लगा है, पसंद आया है तो लाइक कर देना और दोस्तों में शेयर कर देना। दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।